Hello friends, government job genuine notification channel पर आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको CTI course के बारे में जानकारी दूंगी। CTI के बारे में फुल जानकारी, फुल इंफॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में दूंगी। तो अगर आप CTI course करने का सोच रहे हैं या CTI course के बारे में जानकारी चाहते हैं, वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा। आपके सारे पॉइंट्स मैं आपको इस वीडियो में क्लियर करूंगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं ज़रूर कहूंगी आपसे, जैसे कि आप जानते हैं चैनल का नेम है government job genuine notification channel. So मैं यहां पर Chhattisgarh state government and central government job के बारे में, वैकेंसीज़ के बारे में जानकारी देती हूं, साथ ही साथ कोर्सेज़ के बारे में भी जानकारी देती हूं। तो अगर आप ऐसी कोई जानकारी चाहते हैं गवर्नमेंट जॉब वैकेंसीज़ के बारे में या कोर्सेज़ के बारे में जानकारी चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि गवर्नमेंट जॉब वैकेंसीज़ का नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। साथ ही साथ अगर आप किसी कोर्स के बारे में जानकारी चाहते हैं उसके लिए आप कमेंट भी कर सकते हैं। किसी पर्टिकुलर कोर्स के बारे में या सब्जेक्ट्स के बारे में जानकारी चाहते हैं तो कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा, मैं कोशिश करूँगी जल्द से जल्द उस पर वीडियो अपलोड करने के लिए। ओके फ्रेंड्स, सो अब ये वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने के लिए जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैं यहाँ पर CTI course के बारे में आपको जानकारी देने वाली हूँ, पूरी जानकारी। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं किस किस पॉइंट पर मैं आपको इस वीडियो में एक्सप्लेन करने वाली हूँ। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। CTI course के बारे में जिन पॉइंट पर मैं आपको इस वीडियो में एक्सप्लेन करने वाली हूँ, जैसे कि आप देख रहे हैं 6 पॉइंट हैं जिन पर मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करूँगी। फर्स्ट है what is cti, CTI क्या है, CTI क्या है ये। सेकंड पॉइंट है एलिजिबिलिटी। अगर आप CTI course करते हैं तो इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या रहेगी, योग्यता क्या रहेगी, आप CTI course करने के लिए एलिजिबल हैं या नहीं। थर्ड पॉइंट रहेगा इसमें ड्यूरेशन, CTI course का जो ड्यूरेशन है वो कितना रहता है। ओके, फोर्थ पॉइंट है एज लिमिट। एज लिमिट कितनी है, क्या आप ये कोर्स कर सकते हैं, आप इस जो आपकी एज है वो CTI course के लिए एलिजिबल है। फिफ्थ पॉइंट रहेगा जॉब अपॉर्चुनिटी। CTI course करने के बाद आपके जॉब के चांसेस क्या हैं, किस फील्ड में किस तरह से आप यहाँ पर जॉब ले सकते हैं। सो जॉब अपॉर्चुनिटी, जॉब से रिलेटेड मैं ये पॉइंट क्लियर करूँगी। साथ ही सैलरी, CTI course करने के बाद में आपको जो जॉब मिलती है उसमें सैलरी के लिए आपको कितनी सैलरी मिल सकती है, आप कितना इसमें कितना सैलरी आपको यहाँ पर स्टार्टिंग सैलरी मैं आपको यहाँ पर बताऊंगी, आप इसमें ले सकते हैं। सो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट यहाँ पर हम देखेंगे what is CTI, CTI क्या है। तो CTI का फुल फॉर्म होता है central training institute for instructor. नाम से ही है central training institute for instructor. इसमें आपको टीचरशिप के लिए ट्रेंड किया जाता है। अगर आपका सपना है आप एज अ टीचर जॉब करना चाहते हैं, ITI में आप टीचर जॉब करना चाहते हैं, अध्यापक के रूप में आप जॉब लेना चाहते हैं या वर्क करना चाहते हैं, तब आप CTI कर सकते हैं। और CTI करने के बाद में आपको जॉब भी अच्छी मिलती है, जिसको मैं आगे एक्सप्लेन कर दूंगी वीडियो में।
ओके, सो यहाँ पर हम जैसे कि मैंने आपको बताया CTI में आपको ट्रेन किया जाता है टीचरशिप के लिए, जैसे कि BEd DEd इस टाइप से ये CTI होता है, ये ITI वालों के लिए होता है। एंड जो भी एलिजिबिलिटी है वो मैं आपको आगे वीडियो में क्लियर करूँगी। ओके, सो अगर आप अध्यापक के रूप में जॉब लेना चाहते हैं ITI में, तब आप CTI course कर सकते हैं। सेकेंड हम देखेंगे एलिजिबिलिटी, योग्यता। तो जैसा कि मैंने बताया CTI के लिए ITI का ज़रूरी रहता है। अभी मैंने आपको बताया CTI के बाद आप ITI में एज अ टीचर जॉब ले सकते हैं अध्यापक के रूप में। सो यहाँ पर एलिजिबिलिटी में ITI diploma या आपके पास पॉलीटेक्निकल डिप्लोमा होना चाहिए, तभी आप CTI course कर सकेंगे। ओके, दोनों में से आपके पास अगर एक है तो अब आप CTI course कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पर कुछ कंडीशंस भी हैं। अगर आपके पास सभी ट्रेड्स के लिए CTI course available नहीं होता है, कुछ ही ट्रेड्स हैं जिनके लिए CTI course available है, अगर आपने उन ट्रेड से आपने डिप्लोमा किया हुआ है तब आप यहाँ पर CTI course कर सकेंगे। सो चलिए हम देखते हैं यहाँ पर किस किस ट्रेड से आप कर सकते हैं। तो electrician, wireman, fitter, turner, machinist, motor mechanic, इस तरह से आप यहाँ पर अगर रिलेटेड ट्रेड से आप करते हैं तब आप यहाँ पर CTI कर सकते हैं। इसके अलावा भी कुछ और ट्रेड्स हैं। इसके बाद भी कुछ कंडीशंस हैं। अगर आपके पास आप CTI करते हैं तो आपके पास NTC national trade certificate होना चाहिए, तभी आप CTI कर सकेंगे। या तो आपके पास NTC हो या आपके पास NAC national apprentice certificate, दोनों में से आपके पास कोई एक है तब आप इसमें अप्लाई कर सकेंगे, आप इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। या आपने पॉलीटेक्निकल डिप्लोमा किया हुआ है तब आप इसको आप कर सकते हैं। ओके, सो आपने NTC या तो आपने ITI किया हुआ है उसके साथ में आपके पास NTC या NAC होना चाहिए, या आपने पॉलीटेक्निकल डिप्लोमा किया है रिलेटेड ट्रेड से ITI से, तब आप यहाँ पर अप्लाई कर सकेंगे। नेक्स्ट है यहाँ पर ड्यूरेशन। ड्यूरेशन क्या रहती है, तो ये 1 ईयर का होता है, 1 ईयर का कोर्स है, एक साल में कंप्लीट हो जाता है। इसमें 4 क्वार्टर्स होते हैं। ओके, 3-3 मंथ का होता है, 3-3 मंथ में आपके 4 क्वार्टर्स रहेंगे, 1 ईयर में आपका ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा। एंड यहाँ पर हम क्वार्टर्स के अकॉर्डिंग देखें तो फर्स्ट क्वार्टर जो 3 मंथ का होगा उसमें आपका रहेगा comparison, basic component of trade, practice and theory. And second में अगर हम देखें, सेकेंड क्वार्टर में आपका comparison, advanced component of trade, practice and theory. And third quarter आपका रहेगा ट्रेनिंग मेट्रोलॉजी, इसको हम ट्रेनिंग मेट्रोलॉजी कहेंगे। इसमें आपको कंपैरिजन प्रिंसिपल ऑफ थ्योरी इससे रिलेटेड आपको पढ़ाया जाता है। तो ये 4 क्वार्टर्स होते हैं। अब हम फोर्थ देख लेते हैं, ये थर्ड था। फोर्थ क्वार्टर को हम कह सकते हैं इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी। इसमें आपको comparison, workshop, calculation and science and engineering drawing के बारे में आपको जानकारी दी जाती है, इसके बारे में आपको पढ़ाया जाता है। तो ये 4 क्वार्टर्स हैं। आप ये जो 4 क्वार्टर्स हैं 3-3 मंथ का होता है, हर क्वार्टर 3 मंथ का होता है। इस तरह से आपका एक साल में कंप्लीट हो जाता है। तो इसका जो ड्यूरेशन है, अवधि है, वो भी ज़्यादा नहीं है। एक ही साल में आपका ये पूरा कोर्स कंप्लीट हो जाता है। 3-3 मंथ के क्वार्टर्स में ये कंप्लीट हो जाता है। तो अगर आप ये कोर्स करना चाहते हैं, एज अ टीचर आप ITI में जॉब लेना चाहते हैं, अध्यापक के रूप में आप वर्क करना चाहते हैं, तब आप ये कर सकते हैं। और एक साल का टाइमिंग है, कोई ज़्यादा टाइमिंग नहीं है, तो आप बिल्कुल इसको करिए अगर आपका इसमें इंटरेस्ट है। ओके, सो चलिए अब हम नेक्स्ट पॉइंट है उसको लेते हैं। सो नेक्स्ट यहाँ पर एज लिमिट। एज लिमिट क्या होनी चाहिए? अगर आप CTI course करते हैं तो आपका जो एज लिमिट है वो कितना होना चाहिए? तो यहाँ पर आपका मिनिमम 18 एंड मैक्सिमम 40 इयर्स रखा गया है। जो ITI के लिए रखा गया है वही यहाँ पर है। तो 18 से 40 साल अगर आप इस एज ग्रुप में आते हैं तो आप CTI course कर सकते हैं, minimum 18 and maximum 40 years. Okay, so यहाँ पर एज लिमिट काफ़ी है, आप 40 इयर्स तक इसका जो कोर्स है वो कर सकते हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पर देखेंगे जॉब अपॉर्चुनिटी। अगर आप CTI course करते हैं तो यहाँ पर आपके जॉब के चांसेस क्या रहेंगे। तो जैसे कि आपको मैंने बताया था, जो CTI का फुल फॉर्म है वो जो CTI का फुल फॉर्म है वो है central training institute of instructor for instructor. Okay, so यहाँ पर जैसे कि मैंने पहले बताया था, प्रशिक्षक के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं, प्रशिक्षक आप बनना चाहते हैं तो आप यहाँ पर जो CTI course कर सकते हैं। आपको इसमें टीचरशिप के लिए ट्रेंड किया जाता है, तो एज अ प्रशिक्षक आप जॉब ले सकते हैं ITI में। साथ ही साथ आप यहाँ पर government ITI and private ITI दोनों ही सेक्टर में जा सकते हैं। गवर्नमेंट में भी इसमें वैकेंसीज आती हैं, गवर्नमेंट ITI में प्रशिक्षक के लिए, अध्यापक के लिए, तब आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, जॉब ले सकते हैं। एंड रेलवे में भी यहाँ पर वैकेंसीज आती हैं। साथ ही साथ मैं बता दूँ, रेलवे में जो ITI के लिए काफ़ी वैकेंसीज हैं एंड ITI के बेस पर आप यहाँ पर रेलवे में जा सकते हैं। ओके, सो CTI के बाद में आपको अध्यापक अगर आप बनना चाहते हैं तो आप CTI का कोर्स कीजिए। आप एज ए अध्यापक उसमें जॉब ले सकते हैं। Government sector and private sector दोनों में ही वैकेंसीज हैं एंड रेलवे में भी ITI के बेस पर आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो जॉब आप इसमें आपके जो जॉब के चांसेस हैं ITI में करते हैं एंड CTI में, दोनों तरह से फिर आपके लिए अवेलेबल रहेगा। ITI base पर एंड CTI base पर आप अध्यापक भी बन सकते हैं। अब हम देखते हैं सैलरी। सैलरी क्या रहेगी? तो सैलरी अगर हम देखें तो government sector and private sector दोनों ही सेक्टर्स में डिफरेंस है। गवर्नमेंट सेक्टर में आपको सैलरी थोड़ा सा ज़्यादा रहती है एंड प्राइवेट सेक्टर में आपको थोड़ा कम रहती है। मैं यहाँ पर आपको जो बताने वाली हूँ वो स्टार्टिंग सैलरी बता रही हूँ। गवर्नमेंट जॉब निकलती है ITI, अगर आप गवर्नमेंट ITI में अध्यापक जॉब अगर आपको मिलती है तो आप वहाँ पर जो स्टार्टिंग रहेगी वो 25,000 पर मंथ आपकी सैलरी रहेगी।
ओके, अगर आप प्राइवेट सेक्टर में जाते हैं, प्राइवेट जॉब अगर आपको मिलती है तो वहाँ पर आप 10,000 स्टार्टिंग रहेगी एंड then आपका जो भी एक्सपीरियंस रहेगा, आप कितना टाइमिंग आपका जैसे जैसे इंक्रीज़ होता जाएगा उसी तरह से आपकी सैलरी भी इंक्रीज़ होती जाएगी। लेकिन अगर आपको गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब मिलती है तो आपके लिए बेस्ट रहेगी, उसमें सैलरी भी अच्छी रहती है एंड आपके चांसेस उसमें ITI में आप अध्यापक के लिए गवर्नमेंट वैकेंसीज भी निकलती हैं, सो आप इजीली उसमें भी ले सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, सो ये इस पॉइंट पे मैंने जो आपको 6 पॉइंट्स आपके क्लियर किए यहाँ पर, जैसे कि फर्स्ट है what is CTI, eligibility, duration, age limit, job opportunity and salary. ये सारे के सारे पॉइंट्स मैंने आपको इस वीडियो में क्लियर किए हैं एंड I hope कि आपको ये वीडियो हेल्पफुल रहा हो। अगर आप CTI से रिलेटेड जानकारी चाहते थे तो मैं आशा करती हूँ कि आपके सारे डाउट्स इस वीडियो में क्लियर हो गए होंगे। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहा हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब एंड अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा जिसको भी CTI course के बारे में जानकारी चाहिए। Thank you.